हेलो स्टूडेंट्स, इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से आज की कक्षा में मैं आपके साथ जो चीज़ें डिस्कस करूंगा उनका संबंध एक बार फिर अपकृत्य विधि से है। और अपकृत्य विधि की लास्ट कक्षा में अपन ने जो डिस्कस किया था वो डिस्कस था योगदायी उपेक्षा के संबंध में। योगदायी उपेक्षा के संबंध में उसके परिचय, आधारभूत तथ्यों और उससे संबंधित अंतिम अवसर के सिद्धांत की चर्चा अपन ने पिछले दो वीडियोज में कर ली थी। और योगदायी उपेक्षा पर अपना ये तीसरा वीडियो है जिसमें अपन आज डिस्कस करेंगे योगदायी उपेक्षा के अपवाद जो है, एक्सेप्शन ऑफ contributory negligence, इस मुद्दे पर आज अपन चर्चा करेंगे। देखिए, अपकृत्य विधि में योगदायी उपेक्षा के अध्याय में हमने अब तक पीछे जो डिस्कशन किया था वो डिस्कशन अपन एक सामान्य नियम मान सकते हैं। और वो सामान्य नियम अपने सामने जो बनकर आता है वो क्या है, वो ये है, देखो, प्रतिवादी को साबित करना पड़ता है कि वादी ने योगदायी उपेक्षा की है। देखिए, कहने का मतलब कि योगदायी उपेक्षा का प्रतिवाद या बचाव यदि वादी प्रतिवादी लेना चाहता है तो प्रतिवादी को ये बचाव या डिफेंस तभी मिलेगा जब वो ये साबित कर देता है कि वादी से लापरवाही हुई है या वादी ने असावधानी की है या उसे जो हानि हुई है उसमें उसका स्वयं का भी योगदान है। और इस योगदान में अपने पिछली कक्षा में साथ में अंतिम अवसर के सिद्धांत की चर्चा की थी और अब इस वीडियो में अपन चर्चा कर रहे हैं योगदायी उपेक्षा के सिद्धांतों के अपवादों की। <clears throat> तो यहाँ देखिए, दोबारा देखिए, प्रतिवादी को साबित करना पड़ता है कि वादी ने योगदायी उपेक्षा की है। तो यहाँ अपन ये देखेंगे कि वो कौन सी परिस्थितियां हैं जिनमें प्रतिवादी को यह साबित करने की आवश्यकता नहीं है कि वादी ने योगदायी उपेक्षा की है, या यूं कह सकते हैं कि जहां वादी की योगदायी उपेक्षा का आधार लेकर या हवाला देकर प्रतिवादी क्षतिपूर्ति से नहीं बच सकता या अपने दायित्व से नहीं बच सकता। कहने का मतलब कुछ ऐसी कंडीशंस भी अपकृत्य विधि में या योगदायी उपेक्षा के अध्याय में अपने सामने मौजूद होती हैं जो प्रतिवादी को योगदायी उपेक्षा का आधार या बचाव लेने से इनकार करती है। इस चैप्टर में कुल मिलाकर हमारे सामने ये तीन श्रेणियां ऐसी बनकर आती हैं जो प्रतिवादी को योगदायी उपेक्षा का बचाव लेने से वंचित करती है। इनमें पहला है वैकल्पिक खतरे का सिद्धांत, दूसरा है अन्य के सावधान होने की उपधारणा और तीसरा है बच्चों की योगदायी उपेक्षा। देखो, इन तीनों के बारे में अपन इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले अपन चर्चा करेंगे वैकल्पिक खतरे के सिद्धांत के।
वैकल्पिक खतरे के सिद्धांत का सार क्या है वो देखो, इस स्क्रीनशॉट में आपको दिख रहा होगा। विधिवादी को वैकल्पिक खतरे को उठाने की अनुमति प्रदान करती है, बशर्ते कि निर्णय अविवेकपूर्ण न हो। इसका मतलब क्या है? देखो, जब प्रतिवादी की उपेक्षा से वादी को किसी प्रकार का नुकसान होता है और उस सिचुएशन में वादी अपने उस नुकसान, बड़े नुकसान को टालने के एवज में विवेकपूर्ण तरीके से उससे कम खतरे को उठाने के लिए किसी अन्य विकल्प का चुनाव करता है, तो उस दौरान उसे जो क्षति होती है उसे वादी की योगदायी उपेक्षा नहीं माना जाएगा, क्योंकि उस विकल्प का चुनाव प्रतिवादी के दोषपूर्ण कार्य के कारण ही वादी को करना पड़ता है। इसलिए ऐसे मामलों में, कहने का मतलब जहां वादी के पास ऐसा अल्टरनेट हो कि प्रतिवादी के दोषपूर्ण कृत्य से होने वाली बड़ी नुकसानी को टालने के लिए वो छोटी नुकसानी के को उठाने के लिए सहमत होता है, तो वहां योगदायी उपेक्षा का बचाव प्रतिवादी को नहीं मिलेगा। यहां देखिए केस लॉज की जहां तक अपन बात करते हैं, देखो इसमें कंडीशन ये है कि वो निर्णय जो है वो उसका अविवेकपूर्ण नहीं होना चाहिए, विवेकशील या विवेकपूर्ण निर्णय होना चाहिए। पहला केस लॉ है इसमें जोन्स बनाम बॉयस। जोन्स बनाम बॉयस के वाद के फैक्ट कुछ ऐसे हैं कि इसमें ड्राइवर जो है वो गाड़ी को बड़ी लापरवाही से चला रहा था, इतनी लापरवाही से चला रहा था कि वादी को अपनी जान को खतरा महसूस हुआ और वो अपनी जान बचाने के लिए खिड़की से नीचे कूद जाता है और इस दौरान उसे जो इंजरी होती है उससे बचने के लिए योगदायी उपेक्षा का प्रतिवाद जो है जब प्रतिवादी ने किया तो उसे न्यायालय द्वारा स्वीकार नहीं किया गया और उसमें यह कहा गया कि विधि जो है वो वादी को वैकल्पिक खतरे को उठाने की अनुमति प्रदान करती है यदि वो वैकल्पिक खतरा वादी द्वारा अपने विवेक से उठाया गया है। ऐसा ही एक नई कंडीशन इस नीचे वाले वाद में डिस्कस की गई, ब्रेडन बनाम ऑसबर्न गैरेट एंड कंपनी। इस केस में यह बताया गया कि प्रतिवादी के दोषपूर्ण कार्य से होने वाली बड़ी नुकसानी को बचाने के लिए कम नुकसानी के विकल्प के तौर पर क्या व्यक्ति अपने स्वयं के मामले में ही उठा सकता है या दूसरे के मामले में भी उठा सकता है। तो यहाँ देखो, प्रतिवादी के दोषपूर्ण कार्य से अपनी पत्नी को जो जोखिम पति पत, पत्नी के संबंध में पति को जो जोखिम महसूस हुआ उस जोखिम को कम करने के लिए पत्नी की ओर से वैकल्पिक जो खतरा है उसको मोल लेने का कार्य पति ने किया। तो इसमें बाद में ये जजमेंट दिया गया कि दूसरे दूसरे व्यक्तियों द्वारा भी वैकल्पिक खतरे को उठाया जा सकता है और उस सिचुएशन में भी प्रतिवादी को योगदायी उपेक्षा का बचाव जो है वो नहीं मिलेगा। ये कुछ चीजें इस टाइटल में वैकल्पिक खतरा, और इसका सामान्यतया ये सिद्धांत वहां लागू होता है जहां बड़े खतरे को टालने के लिए व्यक्ति स्वयं के मामले में या दूसरों के मामले में खतरे को कम करने के लिए कोई अन्य खतरा मोल लेता है, तो ऐसी नुकसानी के लिए प्रतिवादी हमेशा दायी होगा, उसे योगदायी उपेक्षा का बचाव लेने की अनुमति नहीं मिलेगी। दूसरा जो सिद्धांत है वो है अन्य के सावधान होने की उपधारणा करना। देखो, कई बार आदमी ऐसे फेत में होता है, ऐसे विश्वास में होता है कि वो जहां बैठा है, जिसके साथ बैठा है, उसकी सावधानी पर उन्हें पूरा पूरा भरोसा होता है। जैसे अपन ने ड्राइवर हायर कर रखा है और अपन पीछे की सीट पे सो रहे हैं, तो अपन ये मानकर चलते हैं कि ड्राइवर पूरी सावधानी के साथ अपने कार्य को या एक्ट को पूरा करेगा, और ऐसी सिचुएशन में यदि वो किसी प्रकार की नेग्लिजेंस करता है तो उसे प्रतिवाद में ये बचाव लेने की छूट नहीं दी जाएगी कि यात्री जो है वो पीछे सीट पे सो रहा था। तो यहाँ देखिए, अन्य के सावधान होने की उपधारणा, इसका मीनिंग यह है कि जहां वादी प्रतिवादी के प्रति निश्चिंत होकर उसकी सावधानी की उपधारणा करें। इस फेत में है कि प्रतिवादी की सावधानी से मैं सुरक्षित हूं, तो ऐसी सिचुएशन में प्रतिवादी को योगदायी उपेक्षा का बचाव नहीं लेने दिया जाएगा। इस केस को बहुत अच्छे से डिस्कस किया गया था जी बनाम मेट्रोपॉलिटन रेलवे कंपनीज लिमिटेड। इस वाद में <clears throat> वादी ने रेलवे दरवाजे, रेल के दरवाजे का इस उपधारणा में या इस विश्वास के साथ सहारा लिया कि इस दरवाजे को रेलवे कर्मचारी ने <clears throat> बंद कर दिया होगा ठीक से, लेकिन वो दरवाज़ा खुला था और पटरी पर गिरने से उसे जो नुकसान हुआ उसके लिए रेलवे को उत्तरदायी ठहराया गया और वादी की जो उपधारणा थी सावधान, प्रतिवादी के सावधान होने की, उस आधार पर रेलवे को प्रतिवाद का अवसर नहीं दिया गया। तीसरी जो बात इसमें आती है, बच्चों की योगदायी उपेक्षा। इसका आधार यह माना जाता है कि बच्चों में इतना विवेक नहीं होता कि वो खतरे के प्रति सावधान हो सके, और जो आदमी इत, इतना विवेकशील नहीं हो सकता। देखो, इसमें पहले मैंने विवेकपूर्ण बताया था, बच्चे में जिस कार्य को या जिस नुकसानी को भांपने का विवेक नहीं होता उसके प्रति प्रतिवादी को बचाव नहीं दिया जा सकता। इस प्रकार वैकल्पिक खतरे का सिद्धांत, अन्य के सावधान होने की उपधारणा और बच्चों की योगदायी उपेक्षा, ये तीन जो है वो योगदायी उपेक्षा के अपवाद माने जाते हैं। कुछ चीजें इससे संबंधित अपन अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे। Thank you so much.